So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ NIFTY 50 के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, यहाँ से आगे मार्केट का क्या नेक्स्ट मूवमेंट हो सकता है, क्या अभी निफ्टी हमें 18,000 की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा, इन सब के क्वेश्चंस के ऊपर हम लोग आज अपना व्यू देने वाले हैं। सो, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी के लिए यहाँ से आगे रेजिस्टेंस क्या होगा, निफ्टी क्या यहाँ से करेक्शन दिखा सकता है, सपोर्ट कहाँ पे होगा, तो इन सारी बातों के ऊपर आज के इस वीडियो में चर्चा होने वाली है। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी, बैंक निफ्टी के ऊपर डेली एनालिसिस वीडियो बनाती हूँ और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे मुझे आपको बतानी है, Upstox ने फिर से एक बारी एक फ्री अकाउंट ओपनिंग चालू कर दिया है और ये ऑफर लिमिटेड पीरियड तक ही है, तो जल्दी से अपना अकाउंट जो है वो Upstox के साथ ओपन कर लीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट टाइम फीस ना देनी पड़े। तो ये ऑफर लिमिटेड है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी है, उस लिंक के थ्रू आप अपना free trading and demat account open कर सकते हो। और Upstox एक बहुत ही बढ़िया ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे ट्रेडिंग करना बहुत इजी होता है, कुछ भी इश्यू नहीं होते हैं, इसीलिए मैंने आपको ये रिकमेंड किया हुआ है। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो निफ्टी के साथ। तो निफ्टी अभी सिक्सटीन सॉरी 17,623 के पास चल रहा है और अगर आपको याद होगा मैंने क्या कहा था, 300 के ऊपर अगर निफ्टी क्लोजिंग बेसिस के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से 17,600 का नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा और आज निफ्टी ने वो टारगेट अचीव कर लिया है। निफ्टी ने 17,600 का लेवल पार कर लिया है और आज एक न्यू हाई बनाता हुआ निफ्टी हमें दिखाई दे रहा है। तो अभी अगर देखें तो 17,644 का निफ्टी ने हाई किया है और निफ्टी अपने हाइस के ऊपर है। और अगर क्लोजिंग बेसिस की बात करें तो 9 मिनट्स रह चुके हैं, तो क्लोजिंग बेसिस के ऊपर निफ्टी 17,600 का लेवल मैनेज करेगा।
क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखने में। तो अभी 17,600 अगर निफ्टी मैनेज कर लेता है तो यहाँ से 17,800 के रास्ते खुल जाते हैं निफ्टी के नेक्स्ट टारगेट के लिए। और अभी जो सपोर्ट था डाउन साइड के लिए वो शिफ्ट होके 400 और 450 के तरफ शिफ्ट हो गया है। तो अभी निफ्टी को इंट्राडे में भी और क्लोजिंग बेसिस के ऊपर भी 450 या फिर 400, ये पूरा जोन ही सपोर्ट जोन है, ये पूरा का पूरा जोन ही मैनेज करना होगा। अगर ये जोन टूटता है तो फिर से डाउन साइड के लिए 17,400 और 17,000 के तरफ निफ्टी हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अभी अगर ऑप्शन चेन डेटा देखें NIFTY 50 का, तो अभी स्ट्राइक प्राइस चल रहा है 17,600 का। तो कॉल साइड में अगर देखें तो 600 के ऊपर 74,000 का ओपन इंटरेस्ट है और सामने 1,16,000 का ओपन इंटरेस्ट है। और पुट राइटिंग देखें 1 लाख की पुट राइटिंग हुई है। वही कॉल राइटिंग अगर देखें तो हमें यहाँ पे एग्जिट दिख रही है कॉन्ट्रैक्ट्स की, यानी कि 600 का लेवल निफ्टी आज मैनेज करेगा ही करेगा क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखने में। 650 की बात करें तो देखिए कॉल साइड में 1,47,000 है और सामने 36,000। तो अभी 600 650 के जोन में निफ्टी हमें बंद होता हुआ दिखाई दे सकता है। नेक्स्ट एक्सपायरी की अगर बात करें यहाँ से तो देखिए अभी कॉल साइड में सबसे ज्यादा जो हमें पोजीशंस बिल्डअप होती हुई दिख रही है वो अपसाइड के लिए दिख रही है, जो कि है 18,000 के ऊपर। और कॉल राइटिंग हमें 32,000 की दिख रही है, वो भी 18,000 के ऊपर। तो निफ्टी, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में कहा था कि 17,600 क्लियर हो जाने के बाद निफ्टी हमें 18,000 का मूव दिखाएगा। और यहाँ पे 17,600 अगर निफ्टी ऐसे ही होल्ड रखता है नेक्स्ट वन और टू सेशन में भी, तो डेफिनेटली निफ्टी हमें 17,900 और 18,000 के तरफ अपना नेक्स्ट मूव देता हुआ दिखाई दे सकता है। सपोर्ट की बात करें तो देखिए पुट साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 17,000 के ऊपर। वही आज पुट राइटिंग सबसे ज्यादा हुई है 17,600 के ऊपर और 17,500 के ऊपर। तो डाउन साइड के लिए इस ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर से दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन चुके हैं, 17,500 का लेवल और 17,000 का लेवल। तो ये दोनों सपोर्ट्स निफ्टी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल 17,500 का लेवल, इसके ऊपर जब तक निफ्टी चल रहा है, इस लेवल को क्लोजिंग बेसिस के ऊपर जब तक निफ्टी होल्ड रख रहा है, निफ्टी हमें 17,900 एंड 18,000 के तरफ डेफिनेटली बढ़ता हुआ दिखाई देगा।
अगर 17,500 ब्रेक होता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, इंट्राडे में अगर थोड़ा सा ब्रेक होता है तो चलेगा, लेकिन अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर फिर से निफ्टी 17,500 का लेवल मैनेज करता है होल्ड रखने में क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, तो यहाँ से डेफिनेटली निफ्टी हमें और अपसाइड्स के टारगेट्स दिखाएगा और बुलिश जो मोमेंटम है वो कंटिन्यू रहेगा। जैसे हमने कहा था कि 17,300 जब तक ब्रेक नहीं होता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तब तक बुलिश मोमेंटम खत्म नहीं होगा, और जब तक 300 के ऊपर है बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा। और वैसे ही अभी हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है निफ्टी के अंदर। तो निफ्टी के लिए 17,500 का अभी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो 17,300 और 17,000 की तरफ निफ्टी हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो अभी डेली चार्ट के ऊपर एक बहुत ही बढ़िया बुलिश कैंडल निफ्टी हमें पार्क फॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है। और अभी अगर देखें तो 17,632 पे निफ्टी हमें चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से अगर बात करें आज की, तो आज की जो ओपनिंग थी वो थी 17,539 के पास और निफ्टी ने 17,510 तक लो किया और वहां से हमें एक अच्छा खासा रिकवरी जो है वो मार्केट के अंदर आता हुआ दिखाई दिया और निफ्टी ने 17,644 का हाई करता हुआ अभी हमें दिखाई दिया है और अभी थोड़ा हाई से नीचे है, लेकिन क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 600 का लेवल निफ्टी ने होल्ड रखा हुआ है और डेफिनेटली रखेगा 600 का लेवल होल्ड। तो यहाँ से अगर आगे के लेवल्स की बात करें तो देखिए फर्स्ट जो सपोर्ट है निफ्टी के लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, तो आज तो एक्सपायरी थी, वोलेटिलिटी हाई है, तो 17,590 का सपोर्ट जो है वो निफ्टी के लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर निफ्टी इस लेवल से नीचे ओपन होता है या फिर इस लेवल से नीचे ट्रेड करता है तो यहाँ से निफ्टी हमें फर्स्ट ऑफ ऑल 17,550 और 17,510 के सपोर्ट की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। और यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, एक साइकोलॉजिकल इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है जिसको तोड़ना थोड़ा निफ्टी के लिए मुश्किल हो सकता है, लेकिन अगर टूटा भी तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। 17,450 का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट और क्रूशियल लेवल रहेगा निफ्टी के लिए। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 17,650 का लेवल रहेगा। अगर ये पार कर लिया निफ्टी ने तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस 17,710 का लेवल रहेगा NIFTY 50 के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल से, और जैसे मैंने कहा है 600 का लेवल अगर एक से दो सेशन के लिए निफ्टी ने होल्ड रखा क्लोजिंग बेसिस के ऊपर तो यहाँ से 17,900 और 18,000 तक के लेवल्स हम लोग निफ्टी के अंदर देख सकते हैं। तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। ये जो लेवल्स है अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.